नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है Knowledge For Curious पर। और आज हम my mother at sixty six के कुछ एमसीक्यूज़ को डिस्कस करेंगे। जी हाँ, पूरे 40 तो नहीं, मगर इस हिस्से में हम कुछ एमसीक्यूज़ को डिस्कस करेंगे। अगले वीडियोस में आ, बाकी के एमसीक्यूज़ को हम डिस्कस कर लेंगे। बहुत सारे चैप्टर के अभी एमसीक्यूज़ डिस्कस होना बाकी हैं। शुरुआत करते हैं इस चैप्टर के पहले एमसीक्यू से। सबसे पहला एमसीक्यू क्या है कि भाई कौन कवित्री है? पोएट का मतलब कवि कवित्री दोनों होता है भाई, कॉमन नाउन है। तो आखिर किसने लिखा है इस पोएम को? पहला जॉन कीट्स, दूसरा रुडयार्ड किपलिंग, तीसरा विलियम वर्ड्सवर्थ और चौथा कमला दास। बताइए सही जवाब। और सही जवाब आपके सामने है ये कमला दास। जी हाँ, ये है कमला दास। इनके ऊपर किताब भी लिखी जा चुकी है। बहुत ही बड़ी फेमिनिस्ट है। आजकल के फेमिनिस्ट तो इनके सामने आप कह सकते हो भाई थोड़ा बहुत ही है जो है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। What is her work known for, मतलब इनका जो काम है, काम का मतलब इनकी कविताएं, इनकी कहानियाँ आखिर किस चीज़ के लिए जानी जाती हैं। पहला, उनकी ओरिजिनलिटी के लिए, वर्सेटैलिटी के लिए, फ्लेवर ऑफ द सॉइल, भाई देसी पना है, एक ओरिजिनल है, बहुत ही बेबाक तरीके से बोलती हैं। बेबाक एक बहुत फेमस वर्ड है, आप जब खुल के कहते हो बिना किसी बंदिश और खौफ के, उसको कहते हैं बेबाक तरीके से बोलना। उसके लिए फेमस है। पॉपुलैरिटी के लिए फेमस है कि भाई पढ़ी जाती हैं इसीलिए ही पढ़ी जा रही हैं। कई बार लोग इसलिए पढ़े जाते हैं क्योंकि वो एक बार फेमस हो चुके हैं, फिर कुछ भी लिखें तो वो बिक ही जाता है। तीसरा, उनका स्टाइल ही ऐसा है। चौथा, वो जो एक्सप्रेशन है, बोलने का जो तरीके हैं अलग अलग, उनकी वजह से। सही जवाब बताइए। और सही जवाब ये रहा, उनकी ओरिजिनलिटी, वर्सेटैलिटी और फ्लेवर ऑफ द सॉइल के लिए। ये आप सोच रहे होगे ये क्या लगा दिया, भाई देखो, जब आप NCERT की किताब को पढ़ोगे तो उस किताब में ही जो लिखा होता है ना अबाउट द पोएट या अबाउट द ऑथर, वहीं आपको ये चीज़ मिलेगी। इसका मतलब इसको इग्नोर मत कर देना कि ठीक है पढ़ा नहीं पढ़ा, ये चीज़ बहुत काम की है आपके, इस पर ध्यान दीजिएगा। दोस्तों अगला सवाल, किस तरह का दर्द है, परेशानी है जो हमारी कवित्री झेल रही हैं, फेस कर रही हैं? पहला, माँ को खोने की, दूसरा हार्ट अटैक की, तीसरा हेडेक यानी सरदर्द की, और चौथा बच्चे चिल्ला रहे हैं, चीख रहे हैं उसकी। और सही जवाब आपके सामने आ रहा है ये, माँ को खोने का डर। चौथा, कौन सी भाषा है जिसमें कमला दास ने अपनी कहानी और नॉवल लिखी है? तो दो भाषाएं English में ऑफ कोर्स लिखी होंगी, उसके अलावा क्या है? English और तमिल, English और हिंदी, English और उर्दू, या फिर English और मलयालम। बताइए सही जवाब।
और सही जवाब आपके सामने बहुत आसान है, ये इंग्लिश और मलयालम। देखो कुछ इस तरीके से दिखती है इंग्लिश और वहाँ से कन्वर्ट हुई मलयालम। कौन सा पोएटिक डिवाइस है जिसका इस्तेमाल हुआ है पोयम में? पहला मेटाफोर, दूसरा सिमिली, तीसरा एलिट्रेशन और चौथा ये सब। अब इनके यार मीनिंग के लिए कुछ है जो मैं बताने वाला हूँ अगली स्लाइड में, पहले तो आप आंसर बता दो उसका। चलिए भाई, सही जवाब आपके सामने आ रहा है, यही सब। इसका मतलब मेटाफोर का भी इस्तेमाल हुआ है, सिमिली का भी इस्तेमाल हुआ है, एलिट्रेशन का भी इस्तेमाल हुआ है इस कविता में। अब ये क्या होते हैं इसके लिए मैंने एक, एक बार एक YouTube पे लाइव क्लास ली थी और मैं ईमानदारी से आपको बताऊं, जब मैं ये वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ अभी अभी मुझे आइडिया आया कि यार ये क्लास ना इस साल भी होना चाहिए पिछले साल की तरह। तो हो सकता है हो चुकी हो जब आप ये वीडियो देख रहे हो, नहीं भी हुई होगी। फ़िलहाल आप इस वीडियो को ज़रूर देखना है। यूट्यूब पे पहली बार किसी भी टीचर ने हिंदी के अलंकार को और इंग्लिश के फिगर्स ऑफ स्पीच को एक साथ बताया होगा एक लेक्चर में। बाय द वे एक लेक्चर हुआ था, उसके दो वीडियो बनी थी। इसमें मैंने आपको बॉलीवुड के गानों का एग्जाम्पल दिया है, मैंने आपको हिंदी की कविता का एग्जाम्पल दिया है, उर्दू की शायरी का एग्जाम्पल दिया है, इंग्लिश की पोएम का भी एग्जाम्पल दिया है। आप ज़रूर देखना। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में मैं इसकी लिंक पिन कर दूं। फ़िलहाल बात करते हैं आगे हमारे अगले सवाल की कि भाई what is the significance of the title my mother at sixty six। क्या सिग्निफिकेंस है? पहला, कवि का डर कि वो माँ को खो देंगे। दूसरा, ये डर कि यार बहुत तेज़ तेज़ चल रहे हैं अपन, एक्सीडेंट ना हो जाए। तीसरा कि भाई वो अपनी फीलिंग को एक्सप्रेस नहीं कर पा रही। कहते हैं ना depression is the de expression. आप जब एक्सप्रेस नहीं कर पाते हो अपने इमोशन को तो आप डिप्रेशन में चले जाते हो। या फिर ये सब कुछ हो रहा था, माँ को खोने का डर, तेज़ जाने का डर, अपने जज्बातों को न कह पाना, ये सब कुछ हो रहा था। बताइए क्या सही है? और सही जवाब है पोएट की, पोएट का डर कि वो अपनी माँ को खो देंगे। अगला, कौन सा पोएटिक डिवाइस है जिसको ट्रीज स्प्रिंटिंग में यूज़ किया गया है? ट्रीज स्प्रिंटिंग बोला गया था जब कार के बाजू से पेड़ गुजर रहे थे। तो ये कौन सा पोएटिक डिवाइस है? अगेन अगर आपने पोएटिक डिवाइसेस नहीं पढ़े तो वीडियो देख लेना। मैं कोशिश करूंगा बहुत ही जल्द एक ऐसी ही लाइव क्लास रखी जाए फ्री फॉर एवरीवन। चलिए जी, अगर हम इसे देखें तो भाई मेटाफॉर, सिमिली, एलिट्रेशन या पर्सोनिफिकेशन, इन चारों में से कौन सा पोएटिक डिवाइस इन दो शब्दों में इस्तेमाल किया गया है?
तो भाई देखो, सही जवाब है परसोनिफिकेशन। इसका मतलब होता है किसी नॉन लिविंग थिंग या फिर किसी एनिमल को इंसान की तरह ट्रीट करना। इसका एग्जाम्पल है, ऐसे ही आसान एग्जाम्पल मैं देता हूँ यार हमेशा। ये देखो, जैसे हम कहते हैं ना सूरज दादा, ये पोयम थी, आपने बचपन में पढ़ी होगी। इंग्लिश में हम कहते हैं master mister sun mister sun, यानी किसी सूरज को चंदा मामा, धरती माँ, तुलसी माँ, गंगा मैया, इन चीज़ों को इंसान की तरह ट्रीट कर देते हैं। What is the distinctive feature of the poem? इस पोयम का ऐसा क्या फीचर है जो इसे दूसरी पोयम से अलग बनाता है, स्पेशल बनाता है? इसके मेटाफोर, इसकी सिमिली, इसके अंदर इस्तेमाल हुए अनुप्रास अलंकार यानी एलिट्रेशन, या फिर ये तरीका कि एक ही सेंटेंस को चौदह लाइंस, फोर्टीन लाइंस में कंटिन्यूसली कहा गया है बिना किसी फुल स्टॉप, क्योंकि जहां फुल स्टॉप लग गया वहां सिंगल सेंटेंस नहीं रहता, उसके बाद दूसरा सेंटेंस बन जाता है। बताइए जी। और सही जवाब है ये नैरेटिव स्टाइल। आप देखना ये फुल स्टॉप नहीं आया, यहाँ से यहाँ तक फोर्टीन लाइंस हो गई, बट बिना फुल स्टॉप के काम चल रहा है। यही तो फेमस बनाता है, ये हर कोई थोड़ा ना कर पाता है इस चीज़ को। दोस्तों जो स्टाइल मैंने आपको समझाया कि भाई बिना फुल स्टॉप के चौदह लाइन चल रही है, ये दिखाती क्या है आखिर, ये स्टाइल क्यों यूज़ किया? भाई कवि जो होते हैं बहुत जीनियस होते हैं, वो एक स्टाइल को यूज़ करते हैं तो उसका एक रीज़न होता है, कुछ रीज़न है यहाँ पर। वो रीज़न क्या होगा? पहला, अलग-अलग तरह के विचार हैं। दूसरा, बहुत ज़्यादा विचार हैं। तीसरा, आपस में एक दूसरे को काटते हुए विचार हैं। चौथा, लगातार बहुत सारे विचार आपस में जुड़े हुए हैं जो ज़िंदगी की अलग-अलग कड़वी सच्चाइयों को दिखाते हैं। बताइए जी जवाब। और सही जवाब है ये, a single thread of thought mixed with harsh realities. एक के बाद एक, अ, विचार आते जा रहे हैं और सब विचार ज़िंदगी की सच्चाई को बता रहे हैं। दोस्तों इस वीडियो का आखिरी सवाल है कि यार इस पोयम का मेन आइडिया क्या है, किस बात पे ये पोयम बेस्ड है? पेनफुल ओल्ड एज, बुढ़ापा जो दर्द भरा है, डिस्कलरेशन ऑफ स्किन की भाई स्किन ख़राब हो जाती है बुढ़ापे में या स्किन ख़राब हो रही है। तीसरा, बेटी कितनी लापरवाह हो सकती है। चौथा, ताकत का न होना, कमज़ोरी। और सही जवाब है बुढ़ापा। हाय ये बुढ़ापा। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी। इसके बाद अगला पार्ट आएगा जिसमें हम थर्टी एम सी क्यूज़ को डिस्कस करेंगे। टोटल फोर्टी एम सी क्यूज़ इस चैप्टर के मिलेंगे और भी बहुत कुछ इस चैनल पे आपको मिलेगा। हमसे आप ज़रूर जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।